नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel science academy. Science academy में आपका स्वागत है। यदि आप बिल्कुल नए से पढ़ना चाह रहे हैं तो आप बिल्कुल सही चैनल पे आए हुए हैं। यह चैनल आप लोगों को ध्यान में रखकर ही बनाया गया है कि जिसे कुछ नहीं आता, बिल्कुल जीरो है मैथमेटिक्स में, उनके लिए यह चैनल बिल्कुल सफिशियंट है। यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। तो आज आपके लिए लाया गया है labh hani profit loss के कुछ और भी सवाल। यदि आप पहले के कुछ वीडियो नहीं देखे हैं प्लीज़ आप प्लेलिस्ट में जाके सभी वीडियो देख लें। आपको बहुत चीज़ पढ़ाया गया है, प्लेलिस्ट में जाके आप लोग देखिए, धीरे धीरे आप बहुत चीज़ सीख जाइएगा, बहुत आसानी से सीख जाइएगा। आप लोगों को ध्यान में रखकर ही बनाया गया। तो चलते हैं सवाल नंबर 1 पर। तो सवाल नंबर 1 है आपका 1100 रुपये अंकित मूल्य वाली एक वस्तु को 10% बट्टा देने के बाद एक दुकानदार को 10% का लाभ होता है। साइकिल का क्रय मूल्य, वस्तु का क्रय मूल्य होगा। ऑप्शन ए आपका है 891, ऑप्शन बी है 1100, ऑप्शन सी है 1089, ऑप्शन डी है 900। आप देख रहे हैं सवाल नंबर 1, 1100 रुपये अंकित मूल्य वाली एक वस्तु को 10% बट्टा देने के बाद एक दुकानदार को 10% का लाभ होता है, वस्तु का क्रय मूल्य होगा। ठीक है, तो आप जानते हैं कोई भी चीज़ अपने आप में होता है 100%। ठीक है, चाहे वह अंकित मूल्य हो चाहे क्रय मूल्य हो, कोई भी चीज़ अपने आप में होता है 100%। ठीक है, तो अब देखिए जैसे कि अंकित मूल्य होगा तो अंकित जो मूल्य होगा वह भी क्या होगा, 100% होगा, और आपका सीपी भी होगा वह भी क्या होगा, यह भी होगा 100%, क्योंकि कोई भी चीज़ अपने आप में 100% होता है। 100% करने से देखिए परसेंटेज में 100% से शुरू करने पे बहुत आसान हो जाता है, इस बात को समझिए। तो अब देखिए क्या बोला है कि अंकित मूल्य में 10% छूट दीजिए, तो 100 रखे 10% छूट देंगे कितना होगा, 90 होगा। इसका मतलब हुआ कि अंकित मूल्य का 90%। कोई दिक्कत है आपको? यह जो होगा अंकित मूल्य का 90%, वही तो उसका जो होगा ये जो सीपी है उसका 110% होगा, क्योंकि बोल रहा है इस पर जो छूट देंगे, इस पर जो आप छूट दीजिएगा वही रुपया क्या होगा, इसका 10% एक्स्ट्रा होगा। ठीक है, अंकित मूल्य पर आपने छूट दे दिया, यह भी हो गया एसपी, विक्रय मूल्य हो गया। ठीक है, और यही विक्रय मूल्य उसका भी होगा, सीपी का, सीपी के लिए भी विक्रय मूल्य होगा। तो अंकित मूल्य का हुआ 90% और सीपी के लिए हुआ 110%। क्यों? क्योंकि 10% इसमें ऐड हुआ है, इसमें 10% घटा था। ठीक है, तो 10% घटा तो इसलिए हो गया 90%, 10% ऐड हुआ तो हो गया 110%। तो आपको यहाँ से पता चल गया कि अंकित मूल्य का जो होता 90% होगा वह सीपी का होगा 110%। ठीक है, इस बात को आप समझ गए हैं। अब देखते हैं यह बराबर का सिंबल है क्योंकि यह बिका हुआ है, यही रुपया इसका 110% है, इसलिए ये दोनों बराबर है। ठीक है, अब आप इसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो ये परसेंट से परसेंट कटेगा, ये जीरो से जीरो कटेगा। ठीक है, अब देखिए इधर है अंकित मूल्य, इधर है सीपी, तो आप इधर देखिए 9 होगा, इधर कितना होगा 11, नहीं इधर 9 होगा, इधर 11 होगा, इधर ऊपर बच गया सीपी। अंकित मूल्य को कहते हैं प्रिंटेड प्राइस, नहीं प्रिंटेड बोलते हैं, तो अंकित मूल्य ही मैं लिख देता हूँ। ठीक है, अंकित मूल्य। तो देखिए ऊपर हुआ सीपी, नीचे हुआ अंकित मूल्य, ऊपर हुआ 9, नीचे हुआ 11। इसका मतलब हुआ कि सीपी और अंकित मूल्य माने कि क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का यह क्या हुआ, रेशियो हो गया। नहीं, रेशियो आप पढ़े हैं, यदि आप पहले नहीं देखे हुए तो रेशियो का वीडियो आप जाके देखिए, अनुपात समानुपात का आप बहुत अच्छी तरह से समझ जाइएगा। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ कि सीपी का वैल्यू है 9 और अंकित मूल्य का वैल्यू है 11। नहीं तो आप क्वेश्चन में देखिए इस 11 का वैल्यू आपके पास कितना दिया है, 11 का वैल्यू आपके पास है 1100, तो इसका मतलब 9 का वैल्यू कितना होगा, 900 होगा, और 900 इस सवाल का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आशा करते हैं आप अच्छी तरह से समझ रहे होंगे, समझने में कोई दिक्कत नहीं है। यदि फिर भी आपको कोई दिक्कत होती है प्लीज़ आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा 7717779745। ठीक है, चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल नंबर 2, सवाल नंबर 2 आपका है, फिर से तो देखिए सवाल नंबर 2 क्या बोल रहा है, एक घड़ी के अंकित मूल्य पर 10% छूट देने के बाद मूल्य 1080 रुपया हो जाता है। यदि छूट न दी जाए तो दुकानदार को 20% का लाभ होता है, घड़ी का क्रय मूल्य बताइए। ठीक है, तो देखिए इसने क्या बोला है कि हम अंकित मूल्य पर 10% छूट दे देते हैं, नहीं तो कितना हो जाता है, 1080 हो जाता है। तो आप जानते हैं, अभी तुरंत देखें, अंकित मूल्य हो कि क्रय मूल्य हो, अपने आप में कोई भी चीज़ क्या होता है, 100% होता है। तो आप ध्यान दीजिए कि अंकित मूल्य 100% होगा, 10% छूट देंगे तो 90% हो जाएगा। तो अंकित मूल्य का 90% ही यह जो है विक्रय मूल्य है। ठीक है, इस बात को आप समझ रहे हैं। तो अंकित मूल्य का 90% क्या, अंकित मूल्य जैसे कि कोई भी वस्तु उस पर ऐसे टैग लग के छपा हुआ, इसको कहते हैं अंकित मूल्य। यहाँ पे जो लिखा रहेगा अंकित मूल्य होगा। तो क्वेश्चन में बोला गया कि अंकित मूल्य पर 10% छूट दे देंगे तो कितना हो जाएगा, 1080 हो जाएगा। नहीं तो अंकित मूल्य कितना है वह जानना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन बोला यदि छूट न दिया जाए, कहने का मतलब जितना लिखा है उतना उतना में बेच दिया जाए तो उसको 20% का लाभ हो जाएगा। तो अंकित मूल्य आप निकाल लीजिएगा, वह क्या होगा, उसके सीपी का 20% एक्स्ट्रा हो जाएगा, माने 120% हो जाएगा। ठीक है, तो आप देख रहे हैं क्वेश्चन बोला 10% छूट, इसका मतलब आपको दिया है 90% के बराबर कितना है, 1080। तो आप 100%, क्योंकि अंकित मूल्य अपने आप में क्या होगा, 100% होगा, तो आप पहले इसको कटा लीजिए। ठीक है, बुझ गए हैं। 90% का वैल्यू कितना है, 180, इस 9 से भी कटाइए कितना हो गया, 12। ठीक है, यानी कि 1% का वैल्यू कितना आ गया, 12। तो आप बोल सकते हैं 100% का वैल्यू यह कितना है, 100% का वैल्यू है 1200। तो इससे आपको पता चल गया है कि इसका जो सीपी है, सॉरी अंकित मूल्य जो है, छपा हुआ मूल्य, ठीक है, वह कितना है, 1200। ठीक है, तो यह हो गया आपका छपा हुआ मूल्य 1200। लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है कि छपा हुआ मूल्य पे हम छूट नहीं देंगे, इसका मतलब इतना में ही बेचेंगे, यानी कि 1200 में बेचेंगे। और 1200 में जब बेचेंगे तो उसको क्या होगा, 20% का लाभ होगा। तो लाभ जो होगा सीपी पर होता है, तो सीपी हमेशा अपने आप में क्या होता है, 100% होता है। ठीक है, तो 100% होता है, 20%, इसका मतलब 120% है। 120% का वैल्यू कितना है, 1200 है। तो आप लिख सकते हैं 120% बराबर कितना है, 1200। कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं है। ठीक है, तो सीपी अपने आप में होता है 100%, तो 100% का वैल्यू बताइए। तो आप बोल सकते हैं सबसे पहले 1 0 1 0, अब 12 से 12, यानी कि आपको लग रहा है कि 1% का वैल्यू आपके पास कितना आया, 10। नहीं, आपको निकालना 100% का वैल्यू, तो 100% का मतलब इधर भी 2 0 चिपकाइए, इधर भी 2 0, इसका मतलब इस सवाल का आंसर कितना आ गया, 1000। और ये सब बहुत कठिन नहीं है, आप चैनल पे वीडियो बार बार देखते रहिए, बहुत आसान है, आप उंगलियों पे ये सब कर सकते हैं। वो तो सिखाने के लिए आपको मैं इतना कर रहा हूँ। मैं तुरंत बोलता कि 10% का जो वैल्यू है इसका निकाल लेंगे, वह 1200 होगा, ठीक है। यानी कि 10% 90% का वैल्यू इतना, 100% बराबर कितना होगा, तो फिर 120% इतना, 100% बराबर कितना होगा, ठीक है। चलते हैं अगले सवाल पे। सवाल नंबर 3 आपका जो है, एक व्यापारी अपनी वस्तुओं का अंकित मूल्य। तो दोस्तों मित्रों आप देख रहे हैं कि 3 नंबर सवाल है, एक व्यापारी अपनी वस्तुओं का अंकित मूल्य इस प्रकार रखता है कि नगद खरीदारी पर 12.5% की छूट देकर 20% का लाभ होता है। यदि वस्तु का क्रय मूल्य 140 हो तो अंकित मूल्य बताइए, ठीक है। तो देखिए आपका जो 1 नंबर सवाल था उसमें उसका सिर्फ उल्टा सवाल है। उस सवाल में अंकित मूल्य दिया गया था और क्रय मूल्य पूछा गया है। इस सवाल में क्रय मूल्य दिया गया है, अंकित मूल्य पूछा गया, ठीक है। तो आपको बताया गया था कि अंकित मूल्य अपने आप में 100% होता है, तो ये अंकित मूल्य हुआ, यह भी क्या होगा, 100% होगा। फिर आपका जो सीपी होगा यह भी क्या होगा, 100% होगा। तो आप देखिए अंकित मूल्य पे उसको देना है छूट, कितना देना है, इतना छूट देना है, ठीक है। और उसके बाद सीपी पर लाभ लेना है। इसका मतलब हुआ अंकित मूल्य का इतना, मतलब 12.5% छूट देंगे तो 88 पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है। जो भी आता मैं घटा के दिखाता हूँ, ठीक है। उसके बाद 20 पर 120 के बराबर होगा। तो आप ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे अंकित मूल्य का क्या होगा, 12.5% जब घटाइएगा तो कितना हो जाएगा, 12 1 13 होता है, 0.5, तो 100 में 13 घटाते हैं कितना आता है, 88, यानी कि 87.5 आएगा क्या, एक मिनट घटा लेते हैं, 100 माइनस 12.5, ठीक है। तो 10 में से 5 गया 5, यहाँ कितना बचा 9, 9 में से 2 गया 7, यहाँ बचा 9 में से गया 87.5, ठीक है, सही है। यानी कि अंकित मूल्य का 87.5% ऐसा होगा, अंकित मूल्य का 87.5% यह जो बराबर होगा सीपी का क्या होगा, 120% के बराबर होगा। इस बात को आप मानते हैं, तभी तो उसको लाभ होगा ना, यानी इतना पर ही बेचेगा तब इसको 120% मिलेगा, ठीक है। अब आपको इसमें परसेंट से परसेंट कटा लेते हैं। अब इधर होगा सीपी है, नीचे होगा अंकित मूल्य, इधर नीचे लाते हैं, यानी कि 87.5 बटा 120 बराबर हो गया सीपी, नीचे में हो गया अंकित मूल्य। यह बात आप समझ रहे हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसको एक बार ऐसे करके यहाँ पे लाते हैं 0। अब इसको हम लोग कटाते हैं, ठीक है। सीपी बटा अंकित मूल्य हो गया, तो आपको निकालना अंकित मूल्य, सीपी दिया 140, तो इसको कटा लेते हैं, ठीक है। तो इसको सबसे पहले 5 से कटाते हैं, 5 से जब कटाएंगे तो ऊपर कितना होगा, 16 25 80, 17 25 85, 17 और 5 175, और फिर होगा 5 से कटाएंगे तो 24 25, ठीक है, यह हो गया। देखिए फिर यह 5 से कटता होगा तो 5 तिया के 15 और 5 तिया 15, 25 25 35, नीचे कितना हो गया 5 से 5 चौके 20 48, 35/48 आ गया। यह हो गया जो आपका हो गया सीपी, नीचे हो गया अंकित मूल्य। यह बात आप समझ रहे। इसका मतलब हुआ सीपी बराबर 35, अंकित मूल्य बराबर 48। तो सीपी जो है 35, 35 का वैल्यू आपको यह रेशियो में है, तो 35 का वैल्यू आपको दिया गया है 140, यानी कि 35 का वैल्यू 140 है। तो कितना से यह गुना किया गया है, तो यह 4 से गुना किया, आप देख सकते हैं 35 में 4 से गुना कीजिएगा तो आपको आ जाएगा 140। इसका मतलब 48 में भी आपको 4 से गुना करना पड़ेगा, वह आपका मिल जाएगा अंकित मूल्य। क्या मिल जाएगा, अंकित मूल्य मिल जाएगा। तो अंकित मूल्य के लिए इसमें आपको 4 से गुना करना पड़ेगा। 4 से गुना कीजिए तो आपको कितना आ जाएगा, 8 चौके 32 के 2 बाकी बच गया है कितना, 8 चौके 32 के 2 बाकी बचा 3, और 4 चौके 16 3 19, यानी कि 192 इस सवाल का आंसर है। ऑप्शन नंबर ए है आपका आंसर, ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का आंसर है, ऑप्शन नंबर ए। तो आशा करते हैं आप समझ रहे होंगे। चलते हैं अगले सवाल पे। तो आपका सवाल नंबर 4 क्या है, तो आप देखिए सवाल नंबर 4 क्या, एक दुकानदार टीवी सेट पर 8% की छूट दे के साथ 17,940 रुपये में बेचा, उसे कितना हुआ, 19.6% का लाभ हुआ। यदि उसने छूट नहीं दी होती तो कितने प्रतिशत का लाभ होता है। देखिए यह सवाल देखने में थोड़ा सा टफ है, लेकिन सवाल बहुत ईजी है। थोड़ा सा आप समझिए कि आपको क्या बताया गया कि कोई भी चीज़ चाहे सीपी हो या आपका अंकित मूल्य हो, ठीक है, वह सब होता है 100%। तो आप देखिए इसका जो अंकित मूल्य होगा वह होगा 100%, उसमें 8% का छूट दिया होगा नहीं, तो 8% जो छूट दिया होगा तो कितना में बेचा हो गया, तो 92% में बेचा होगा। इस बात को आप मानते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो आप बोल सकते हैं कि 92% में बेचा तो उसको 19.6 का लाभ हुआ। इसका मतलब 92% का जो वैल्यू है वह सीपी में इतना ऐड हो जाएगा, यानी 100 प्लस इतना का वैल्यू हो जाएगा, ठीक है, इस बात को आप मानते हैं। तो अब बाद में बोलता है कि छूट ना दिया जाए, इसका मतलब 92 में दिए तो इतना लाभ हुआ, छूट ना देंगे तो किसका मतलब 100 में बेचेंगे, ठीक है, 100% में बेचेंगे जितना अंकित मूल्य होगा। तो आप वहीं से निकाल सकते हैं। आप देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ है कि 92% का जो वैल्यू है 119.6%, इस बात को मानते हैं, क्योंकि यह अंकित मूल्य का 92% बराबर सीपी का 119.6%, ये आप समझ रहे हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
तो इतना परसेंट का वैल्यू आपको मिल गया, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मतलब ये परसेंट परसेंट बढ़ा देते हैं, ठीक है, यानी 92 का वैल्यू इतना है। आपको अगर बोले एक का वैल्यू बता तो इसका मतलब है 119.6 बटा में 92, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो 1% का वैल्यू था, आपको 100 का वैल्यू निकालना था, ठीक है, 100 का वैल्यू निकालना था, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। 100 का वैल्यू निकालना तो इसका मतलब यहाँ 2 जीरो दिए तो इसका मतलब हुआ 100 से गुना करना, तो आप यहाँ भी 100 से आप इसको गुना कर दीजिए, ठीक है। वही जो आंसर आएगा तो 100 प्लस उतना आएगा, नहीं जैसे कि 100 में इतना जोड़े तो इतना परसेंट का लाभ, तो 100 में जितना अधिक होगा उतना परसेंट का लाभ हुआ है। इसका जब आप सोल्यूशन कीजिएगा तो देखिए ये पॉइंट से ऐसे कटाइएगा तो 1 0 से 1 0 कट गया, ठीक है, तो 1 0 से 1 0 कट गया है। अब आप क्या कीजिए, इसका सोल्यूशन कीजिए, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, इसको 92 को कटाइए, कितना बार में, तो 13 बार में टोटल कटेगा, 13 बार में कटाइएगा तो कितना आ जाएगा 130, नहीं तो देखिए यहाँ पर जो लिखे थे 19.6 100 में जोड़ के लिखे थे, इसका वैल्यू कितना आया 130 आया, इसका मतलब 100 में ऐड है, तो 30% इसका कितना हो गया, लाभ हो गया। इस बात को आप समझ रहे हैं, ठीक है। तो इस सवाल का आंसर हुआ ऑप्शन नंबर डी, 30% लाभ, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। यदि आपको ऐसा लगे तो आप वीडियो को पीछे करके दोबारा से देखिए, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले सवाल पे। सवाल नंबर 5 आपका है, एक रेडियो को, तो आप देख रहे हैं सवाल नंबर 5 क्या है, ए ने एक रेडियो को 20% लाभ पर बी को बेचा, बी ने सी को 25% लाभ पर बेचा। यदि सी ने रेडियो का मूल्य 225 रुपये दिए तो ए ने रेडियो का मूल्य दिया होगा, नहीं। तो देखिए इस सवाल को आपको पहले मैं बेसिक तरीका से बताता हूँ, फिर आपको टाइम बचाने के लिए एक नया तरीका आपको दूंगा जो आप फटाफट सीख जाइएगा। तो देखते हैं, तो जैसे देखिए आपको निकालना है ए का क्रय मूल्य, तो ए का क्रय मूल्य कुछ ना कुछ होगा। तो आप जानते हैं कोई भी क्रय मूल्य जो होता है वो अपने आप में 100% होता है, तो ए का जो भी होगा तो वह यदि लाभ लिया होगा तो 100 प्लस उतना होगा, यदि हानि हुआ होगा तो 100 माइनस उतना होगा, ठीक है। तो ए के लिए हम लिखते हैं ए, क्या लिखते हैं, ए के लिए लिखते हैं ए ही क्रय मूल्य। तो ए में उसने क्या किया, 20% लाभ किया, तो इसको 20% बढ़ाने का मतलब होता है 120/100, यह बात आप समझते हैं। तो देखिए यही चीज अब क्या हो गया, बी का हो गया क्रय मूल्य, क्योंकि हम जो चीज़ बेचेंगे आप खरीदिएगा तो मेरा विक्रय मूल्य आपका क्रय मूल्य बराबर होगा। फिर अब आप जिसको बेचिएगा तो अब अपने हिसाब से बेचिएगा, तो यह जो पीस है, यह जो गोला है वह बी के लिए क्या हो गया, क्रय मूल्य हो गया। अब बी क्या करे, बी लाभ करे तो 100 में उतना जोड़ेंगे, बी हानि करे तो 100 में उतना घटाएंगे। तो बी भी क्या कर रहा, बी 25% लाभ कर रहा था, फिर उसमें इतना गुना कीजिए 125 बटा 100 कर लीजिए। अब यह हो गया बी का, नहीं यह कितना हो गया, बी का हो गया, ठीक है। बी ने बेच दिया तो यह सी का क्या हो गया, क्रय मूल्य हो गया। इस बात को आप समझते हैं, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं है। और सी का क्रय मूल्य बराबर दिया है 225 रुपया। देखिए अब आपको लग रहा होगा कि इतना चीज़ करने में हमको टाइम लग रहा है, नहीं समय लग रहा। तो इस समय को बचाने के लिए आप देखिए, जब भी ऐसा सवाल आएगा शुरू शुरू में आपको ऐसा ही पूछा जाएगा, जो शुरू में व्यक्ति रहेगा उसके लिए। बीच में कोई पूछेगा थोड़ा सा टाइम आपको लेगा, लेकिन ज़्यादातर अधिकतर सवाल में आपको जिसका काम शुरू से होगा शुरू के बारे में ही पूछेगा, या फिर शुरू में दिया रहेगा तो अंतिम के बारे में आपसे पूछेगा, ठीक है। इस कंडीशन में आप करें क्या, आप कुछ नहीं करें, ठीक है। जो लास्ट में दिया गया है यह 225, ठीक है, इस 225 को लिख दीजिए। देखिए कि इसका जो सॉल्यूशन करेंगे ये सब उधर जाएगा और ये उल्टा होगा। जब उल्टा समय में था तो ऊपर 120 नीचे 100 था, ठीक है। तो उधर यहाँ से शुरू करेंगे तो आप लोग ये सब कुछ नहीं करेंगे, ऐसा कुछ नहीं करेंगे, ये लिख देंगे 225। आपको ए का पूछा है तो आप फिर से इसमें गुना करें, यह 120 होगा तो 120 आप नीचे में लिखिए, ऊपर 100 लिखिए। फिर दूसरा क्या होगा, 125 होगा तो 125 आप नीचे में लिखिए, ऊपर 100 लिखिए। इसका आप कर दीजिए सॉल्यूशन और ये मौखिक फटाफट किया जा सकता है। वही आपका होगा ए का क्रय मूल्य, माने ए उतना में खरीदा होगा, ठीक है। तो इसको कटा लेते हैं। तो सबसे पहले आप कटा सकते हैं 20 पंचे 20 छके 20 पंचे नहीं 25 चौके और 25 पंचे, ठीक है। इतना कटा लिए। अब आप इसको जब कटाइएगा तो 5 से ये कटेगा, 5 से कितना बार में कटेगा, 5 चौके 20 पच्चे 25, 45 बार में कट रहा है, ठीक है, 45 बार में कट रहा है। अब आप क्या कर सकते हैं, 3 का पहाड़ा से आप काटिए तो 3 से 15 बार में या 3 से 2 बार में, ठीक है। कितना आ गया, अभी दुक्का से काटिए ये 2 बार में, यानी कि कितना आ गया, 15 दहे के 150, 150 इस सवाल का आंसर है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक तो बनता है, ठीक है, और दोस्तों में शेयर जरूर से जरूर करें, इससे हमारा उत्साह बढ़ता है। चलिए तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 आपका होगा।
अरुण ने एक वस्तु, फिर से है, तो अब आप देखिए सवाल नंबर 6 क्या है। अरुण ने एक वस्तु बाबू को 10% लाभ पर बेचा, बाबू ने भी उसे चंदर को 10% लाभ पर 60 रुपये 50 पैसा में बेच दिया। अरुण ने वस्तु को कितने में खरीदा? तो आपने जो देखा था 5 नंबर सवाल, सेम वैसा ही सवाल है, कहीं कोई सवाल में अलग थलग नहीं है। तो आपको देखिए अरुण के बारे में पूछा तो आपको जस्ट बताया गया था कि आपको शुरू वाले के बारे में पूछा जाएगा, लास्ट वाला का दिया रहेगा। तो आपको क्या बताया कि लास्ट वाला लिखिए और गुना में ऊपर में 100 नीचे में कितना परसेंट होगा उतना लिखिए। तो देखिए क्या है, इस सवाल का आंसर जानने के लिए आपको लिखना पड़ेगा 60 50 गुना में 100, इसमें क्या हुआ 110, फिर दूसरे बारे में फिर 100 और नीचे 110, फिर से हो गया क्योंकि 10% यहाँ भी 10% वहाँ भी 10। अब इसका जो सॉल्यूशन करेंगे वही ए का निकल जाएगा, यानी कि अरुण का निकल जाएगा। तो सबसे पहले आप ये 0 से ये 0 00 ख़त्म कर दीजिए, ठीक है। आप जब इसको मिटाइएगा तो यह 00 आएगा, तो ये 00 ये भी ख़त्म हो गया। आपके नीचे कितना बच गया है, 60 50, नीचा में कितना बच गया, 2 बार 11, यही ना बच गया है, 60 50 नीचा में 2 बार 11 बच गया, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसको जब आप कटाइएगा तो कितना कटेगा, तो 11 25, देखिए 11 से कटाएंगे तो 11 25 55 और फिर 11 25 55 1 0, कहीं कोई दिक्कत नहीं है आपको। और फिर 11 से कटाइएगा कितना बार में कटेगा, 11 25 55, 50 बार में कट जाएगा। इस सवाल का आंसर हुआ 50 रुपया, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलते हैं अगले सवाल पे, सवाल नंबर 7। तो आप देख रहे हैं सवाल नंबर 7 क्या है। सवाल नंबर 7 आपका है कि राम ने एक गाय रहीम को 20% लाभ पर बेचा तथा रहीम ने इसे रॉबर्ट को 25% लाभ पर बेच दिया। यदि रॉबर्ट ने 900 रुपये दिए तो राम ने गाय कितने में खरीदा। तो आप देख रहे हैं कि सवाल सेम टू सेम है, पीछे भी दो सवाल आप बना चुके हैं, ठीक है। और एक टाइप का सवाल आपको इसलिए बताया जाता है कि आप बार बार एक टाइप का सवाल बना के आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए, आपको किसी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं रहे। तो आप देख रहे हैं सेम वैसा ही सवाल है, आपको शुरू वाले के बारे में पूछा गया है, यानी राम के बारे में पूछा गया, तो आपको करना क्या है, यह वाला 900 आपको लिखना है। 900 गुना 100 कर दिए तो एक कंडीशन में क्या हुआ, 20% का लाभ, तो नीचे अब कितना हो जाएगा 120।
फिर 100, दूसरे में क्या हुआ 25% लाभ, तो नीचे कितना होगा 125। इसको कटा लेंगे, बात खत्म हो जाएगा। तो देखिए 25 चौके 100, 25 25 125, 20 का के 5 बार, 20 का के 6 बार, 5 से 5 कटाइए, ठीक है। दुक्का कटाइएगा 3, दुक्का कटाइएगा 2, 3 का कटाइएगा 300, कितना आ गया 600। और ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का आंसर है। और ये सभी आप उंगलियों पे कर सकते हैं, ठीक है, आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल नंबर जो क्या है 8 है। ए के पास, तो आप देख रहे हैं सवाल नंबर 8 क्या है, ए के पास, ए है, ए के पास 10,000 लागत का एक मकान है, उसने बी को 10% लाभ पर बेचा, पुनः बी ने उसे वापस ए को 10% हानि पर बेच दिया। इस लेन देन में ए को कुल कितना लाभ हुआ, ठीक है। तो आप देखिए, जैसे कि मैं ए हूँ, मेरे पास 10,000 का एक बिल्डिंग है, उसको मैं बी को दिया, फिर बी को ऐसा लगा रुपया का जरूरत है वापस हमको, वो जब बेचने हम बोले हम उतना में नहीं देंगे, ठीक है। तो वो क्या बोला, थोड़ा सा कम कर, 10% हानि पर हमको दिया है। तो इस कंडीशन में मेरे पास मकान था, फिर मैंने उसको एक बार बेचा, फिर वापस मेरे पास ही आ गया, मेरा सामान वही का वही रह गया, लेकिन देखिए कुछ रुपया का मेरे पास फ़ायदा हो गया। तो यही आपसे पूछा जा रहा है कि कितना लाभ हुआ, ठीक है। तो देखिए क्या किया है, ये सवाल थोड़ा सा अलग टाइप का है। तो ये जो है उसको बेचेगा, ठीक है। तो देखिए ए कितना में बेचा है, तो ए का विक्रय मूल्य क्या होगा, ए का विक्रय मूल्य यह क्या होगा, 10% एक्स्ट्रा होगा। तो आप 10,000 लिखिए और 110 बटा में 100 कीजिएगा, ये बात आप समझ रहे हैं, ठीक है। एक जीरो यहाँ और होगा, ठीक है। तो यह ए का विक्रय मूल्य हो गया, कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं है। तो ए कितना में बेचा है, तो देखिए ये जीरो से और ये जीरो कटा दीजिए, सब मिला के 10,000 था, तो मैंने 11,000 में इसको बेचा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है आपको, 11,000 में बेचा है। अब क्या होगा, 11,000 में मैं बेच दिया हूँ। अब क्या कह रहा है कि ए फिर बी फिर वापस ए को बेचता है, 10% हानि पर बेच रहा है। तो अब देखिए बी जब बेचेगा तो ए खरीदेगा, तो क्या होगा, बी का विक्रय मूल्य और फिर ए का क्या होगा, क्रय मूल्य होगा, ये बराबर होगा, ठीक है। तो बी को आप बेचवाइए, तो बी कितना में बेच रहा है, तो 11,000 तो उसके पास है। अब वो क्या करेगा, 10% हानि पर बेचेगा। ये बात आप समझ रहे हैं, क्वेश्चन में बोल रहा है कि 10% हानि पर बेचेगा, तो हानि के लिए इसमें क्या होगा, 90/100 होगा। इसको जब हम कटा देंगे तो यह कितना हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, तो 11 नौ के 99, यानी कि 9900 होगा। क्या होगा, 9900 होगा। इस बात को आप समझ रहे हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं है, ठीक है। तो 11 9 में 9900 हुआ, ठीक है। तो अब आप देखिए 9900 हुआ, ठीक है। तो देखिए आप यहाँ से यहाँ देखिए कि हमने 9900 में खरीदा है, ठीक है, 9900 सही है ना, 9900, हाँ ठीक है। तो 9900 में खरीदा है और हमने बेचा था कितना में, 11,000 में। तो अब देखिए कि हमको कितना लाभ हुआ, तो क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, वही तो आपका क्या होता है, लाभ होता है, नहीं वही आपका क्या होता है, लाभ होता है। तो हमने खरीदा है इतना में, बेचा है इतना में, तो उसको घटा लेंगे। तो 11,000 में 9900 आप घटाइएगा नहीं, तो कितना हो जाएगा आपका, इसमें क्या होगा, 0 0 10 में से 9 गया 1 और 10 में से, तो 1100 का क्या हो गया, लाभ हो गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर किस में है, ऑप्शन नंबर बी में है, 1100 का लाभ हो गया, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल नंबर 9 है। तो सवाल नंबर 9 में क्या है, बस इसी में थोड़ा सा मैं कर देता हूँ। तो इसमें क्या है, इस बार क्या है, 10 लाख का है, 10। तो आप देख रहे हैं सवाल नंबर 9 क्या कह रहा है, ए के पास 10 लाख लागत का मकान है, उसने बी को 10% हानि पर बेचा, पुनः बी ने उसे वापिस 10% लाभ पर बेच दिया। इस लेन देन में ए को क्या हुआ, ए को लाभ हुआ कि हानि हुआ, यही आपको बताना है। तो ए को एक बार बेचवाइए, ए को खरीदवाइए, आप विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, आप देखिए लाभ हो रहा कि हानि हो रहा। तो ए को आप 10 लाख है तो 10% हानि पर बेचवाइए, नहीं तो आप देख रहे हैं कि एकदम सीधा सीधा डेटा है। तो देखिए ए कितना में बेचा है, तो ए का विक्रय मूल्य, देखिए ए का हम क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि ए के बारे में क्वेश्चन में पूछा। तो ए का विक्रय मूल्य होगा तो 10 लाख का है, 10% हानि हो जाएगा तो यह 9 लाख बचेगा, 9 लाख, ठीक है, 9 लाख बचेगा। तो यह बी का हुआ, बी ने खरीदा है। अब बी जब बेचेगा वह ए का फिर क्या होगा, क्रय मूल्य होगा। तो बी का विक्रय मूल्य, बी का विक्रय मूल्य अब बराबर क्या होगा, ए का फिर से हो जाएगा क्रय मूल्य, ठीक है। तो बी के पास कितना है, 9 लाख रुपया है, तो 9 लाख के लिए मैं अब जीरो में कन्वर्ट करता हूँ, 9 पर 5 जीरो होगा, ठीक है। तो यह 9 लाख है, इसको फिर से 10% लाभ पर बेचेगा, इसका मतलब हुआ 110 बटा में 100। तो इसको जब कटा देंगे तो 1 0 1 0 कट गया, तो अब फिर से क्या हो जाएगा, 11 9 के 99, 99 हो गया। उसके बाद यहाँ 3 1 4 0 यहाँ पे होगा, नहीं, ठीक है। तो देखिए ए ने कितना में खरीदा है और कितना में बेचा है, ठीक है। तो ए ने बेचा है कितना में, 9 लाख में, तो 9 पर कितना, 1 2 3 4 5 इतना में बेचा है, ठीक है। और खरीदा कितना में है, तो 99 में, यानी कि 9,90,000 में, नहीं 9 इकाई दहाई सैकड़ा हजार 10,000 लाख, नहीं 9,90,000 में, ठीक है, खरीदा है। तो बात समझ रहे हैं। तो यह हुआ इसका विक्रय मूल्य, ये हुआ क्रय मूल्य। तो इस स्थिति में देखिए क्रय मूल्य ज़्यादा है, कितना, 90,000 क्रय मूल्य इसका ज़्यादा है, अब विक्रय मूल्य इसका 9 ही लाख है, नहीं 9,90,000 इसका क्या है, क्रय मूल्य है, और 9 लाख इसका विक्रय मूल्य। इसका मतलब 90,000 का इसको हो गया हानि, 90,000 का कितना हो गया हानि। ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का आंसर है। तो आशा करते हैं आपको अच्छी तरह से समझ में आ रहा होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय।